नमस्कार, मैं आपका दोस्त engineer Prabhat Kumar Singh Nirala construction YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ऐसा क्या कारण रहता है कि घर बनाते समय कुर्सी लेवल तक पहुंचते पहुंचते डबल Beam का उपयोग करना पड़ता है। जैसा कि आप इस घर में भी देख रहे हैं कि कुर्सी लेवल पे एक Beam दिया गया है और एक उसके साथ साथ ground beam का भी उपयोग इस घर में किया जा रहा है। तो ऐसा करने से construction कोस्ट तो दोस्तों बढ़ता ही है। तो आखिर क्या कारण है कि इस दोनों Beam को प्रोवाइड करवाना पड़ता है अपने घरों में, तो चलिए जान लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि चारों साइड से इस दोनों Beam को लगाया गया है, घर को बांधा गया है। तो आखिर क्या ज़रूरत पड़े, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि देखिए, ये जो ग्राउंड लेवल है वहाँ से लेकर जो हमारा कुर्सी है इस घर का, वो लगभग छः फीट ऊंचा है और छः फीट आप देख पा रहे हैं सामने की तरफ भी इसमें सॉइल फिलिंग किया गया है। दोस्तों, कई सारे घरों में आपने देखा होगा कि साइड से ये वाला दीवार है, प्लिंथ लेवल से नीचे वाला दीवार जहाँ तक सॉइल फिलिंग किया जाता है उसमें कई बार दरार आने लगती है और जो मिट्टी की हम लोग भराई करते हैं तो कई बार मिट्टी के जो भराई होता है उसके दबाव के कारण जो दीवार है वो बाहर की तरफ फेंक भी देता है, वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है और बाद में उससे आप ठीक भी नहीं करा सकते हैं। तो उसी को रोकने के लिए यहाँ पे डबल Beam का आप देख सकते हैं कि प्रयोग किया गया है, जिससे आने वाले दिन में जो दीवार बाहर निकलने या फिर फटने की समस्या है वो नहीं आ पाए। तो बहुत ही अच्छा काम है। कभी भी आप तीन फीट से ज़्यादा सॉइल फिलिंग कराते हैं तो बाहरी दीवार में, जी हाँ दोस्तों, घर के जो बाहरी चार दीवारी होती है उसमें आपको एक ground beam जरूर प्रोवाइड कराना चाहिए, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और बगल में देख पा रहे हैं कि यहाँ पे पानी वगैरह लगने की भी समस्या है, तो बिना ground beam का यहाँ पे काम चलने वाला नहीं था, जिसके कारण यहाँ पे डबल Beam का उपयोग किया गया है। तो कभी भी आप गड्ढा में घर बनाएं, अगर आपके घर के अगल-बगल जब आप देखेंगे खाली जगह है और आपको ज़्यादा लगभग तीन से साढ़े तीन फीट के आसपास या फिर उससे ज़्यादा सॉइल फिलिंग करना है, तो आप इस तरीका का डबल अगर आप Beam का उपयोग करते हैं तो जो आपका घर है वो काफ़ी मजबूत होगा और बाद में दरार या फिर फटने का समस्या है वो नहीं आता है। तो ध्यान रखेंगे, अगर जब आप घर बनाते हैं इन सारी चीज़ों का तो जो आपका घर है वो मजबूत बनेगा और आने वाले दिन में आपको किसी भी तरह का कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको इस वीडियो से ज़रूर कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर ले, क्योंकि मैं आप ही लोग का हेल्प के लिए डेली बेसिस पे इस चैनल पे वीडियो लाता हूँ। मिलते हैं अगले इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक ले दीजिए इजाज़त। नमस्कार।